को नमस्कार दोस्तों कंसेट केम मौँ आपका सौवा गते हैं दोस्तों हम पो लटी की सरीज हमने स्टार्ट कीती हि में और इस वीडियो में दोस्तों कि में हम यह हमने इज़ो नंफू सूच शाप्टर को डिसकस करेंगे इससे फहली वी devotee में दोस्त हमनें फर्स चैप्टर सैकिंड थर्ड फोर्थ फिफ्ट और सिक्स्त यह चैप्टर दोस्त अच्छे से कवर किया है और इस वीडियो में दोस्तों टार्गेट है हमारा गया नुसूच जो सात्वा चैप्टर है पॉलिटी का घटना चकर का पूर और लोकन का इसको कंप्लिट करने कोसिस करेंगे और देखेंगे को कैसे टैकल किया जाता है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज हम यह सेडूल स्टार्ट कर रहे हैं 43 पेंज नंबर पर है तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों एक्जाम में कोसन पूछन के अपना ही अलग पैटन हो और उसी पैटन पर एक्जाम में कोसन हम से बार बार पूछता है चलिए यह सेडूल है दोस्तों हमारे सविधान में वर्तमान में 12 अनुसूची आए और जब सविधान बनकर तयार हुआ था तो उस टैम में दोस्तों 8 अनुसूची थी 4 अनुसूचे बाद में एड की गई है हमने पिछली वीडियो में भी डिसक्स क्या था नाइन सेडूल टैंथ 11 और 12 तो चलिए हम सारी बार एक बार अनुसूचे को एक बार पढ़ते हैं और इसके बार हम दोस्तों सवाल करेंगे कि सवाल एक्जाम में कैसे पूछता है यह देखिए पहली अनुसूची में दो इसलीट करना है तो हमें 25 के 25 सविधान के भाग याद होने चाहिए 12 नूसूचें हमको याद होने चाहिए पुरियं कидड़ियू-इसके उसके बाद आपको 352 से लिए के 360 तक 306 आर्टिकल आर्टिकल 123 तो मेन मेन आर्टिकल दोस्तों आपको पता हो नहीं चाहिए जो एक्जामिक रिष्ट ने बहुत इंपोर्टेंट है तो चले स्टार्ट करते हैं तो पहले नुसूची में दोस्तों राज्यव संग्राजी शेत के बारे म दूसरे नुसूची की वेतन भटे के बारे में ले लेक आप यह द्हान अगना दूसरे निसूची का वेतन बहत्ते bridges Other यह किवल की पॉइंट पकड़ लेना और जो details को बाद में किसी वीडियो में डिसकस करेंके पहले नुसूची में डिटेल म में क्या है सेकjob में अंधर में क्या है लेकिन आप जो कीवड़ा उसको दियान में रखना पहले नुसूची में राजयव संग राजय छेत्र के बारे में हैं दूसरी निसूची में दोस्तों भत्ते के बारे में लिखा गया है तीसरी निसूची में दोस्तों सपती आपको यह की पुइंट द्यान लगना है सपत कैसे कैसे लेंगे उसमें आठ नोग पुइंट लिखे हुए है चोथी निसूची में और 6 अनुसोची में दौस्तोंसम में घाली हैं तिरुपरा और मिजोरम यह आप को याद होने चाहिती है नीजिसी सकता है इसमें सकते वह बजन किस प्रकार होगा उसमें तीन अनुसरी आए दोस्तों संग सोची राजय सोची संवर्ति सोची कि अब चलिए फिर आठवेन सोची आती है आठवेन सोची में 22 भासाओं को जिकर है कि यह आठवेन सोची और नुवेन सोची सबसे पहले में सविधान सुजण के मादियम से लाए गई थी यह देखिए नुवेन सोची में दोस्तों भूमी सदार समर्द न कर उनों को सामिल क्या गया है यह बहूत instaur है आपको दिान डे और न रखना नुवेन सोची भूमी सदार समर्द चेयं और दस्पर नस्वेन सोची दोस्तों दल बदल का दाहुर पर निरहरता अिधकि बदन सालह और राज्य विधान सब के सदस्चियों के बारे में हैं तो कैसे वे उनके योग्य कराट दिये जाएंगे तो यह आपको की पॉइंट ध्यान अगना है उस पर दशीं में सब्सक्राइक के बारे में अब बाध याद होने चीए इन व्यूलंक हम के वालग से लेकर आएंगे के उस वीडुजु नान के वल पिछल साल के कोसल को डिसकस करेंगे तो चले पर करते हैं यह आपको यह भी पढ़ना आपीए कि याषिए THAT यह और आपको यह भी पता अइया कि में म pledge 19 विसे और नगर पाली का वाले में दो स्कावरा विसे हैं अधियान रखना आपको यह पंचयत वाला त्य सविधान सोजन के अधिनयम के माधियम से जोड़ा गया था और 12 निवीज चीगो जोड़ा गया था 74 सविधान सोजन अधिनयम 1902 में के माधियम से धियान रखना थान देखते हैं कैसे पूछता एक्जामनल पहला question भारते सव्धान में कुल कितके नुशूंची आया था जो चार बाद में जोड़ी गए तो को मैंने भी आपको बता है रही के जो परतःम स्वधान सदौन अदिया मा तब इसमें जोड़ी गही थो बहुम उद्हार कानुन को डाल लगा था सबसे पहले यह वहां नुसुची जिसमें कर कोई एक्ट कि सरकार गॉर्मन डालती है तो उसमें नियायपाली का पहले क्या था कि उसका नियाय यह समिक्षा नहीं कर सकती थी लेकिन अब वर्तमान में कर सकते गर वह सविधान के किसी भाग को लंगन करेंगा फंडमेंटल राइट को लंगन करेंगे तो चलिए दस्वियन नुसूची आपको बताए दिया मैंने दल बतल के अधारे पर नियर्टा के बारे में ग्यारी सविदान बारान में सचांव पेसर दल्ग है खकेते हैं कि और फैसर देखते थी जो की अगया है तो देखें आप देखें आपको पहला तो गलत है तो आपने एक आट दिया और आपने इक आट दिया अब देखिए या तो दो ठीक है तीन ठीक है अजय तो आपको पढ़ना अच्छे से अब भारत के से दन में 3090 अच्छेद है तो बहुत ज़्यादा पेंच चुके चाड़ सो से बीजादा पूंच चुके तो यह पढ़ते हैं भारत के से दन नव दस वी 11 वी और बार वी पैसे को सविधान सदुदन अधीन सदुन दूरा जोड़ा गया तो अभी हमने देखा है कि देखें नाइन्थ टैंथ और इलेवन तो ट्वेल ती जो सेडूल है इनको ने बाद में संसुदन के जोड़ा गया तो इसका राइट आंसर सी है कि देखें पड़ते हैं कि भारते सविधान की निमन दी गए निसोचियों में से कुन सी एक राज्यों के नामों की सूचीा नके राज्येश्ट की दोस्तों पहले न आप पहले न कहीं आ हैं और पहलीश्ची ईस और संग्राज है चेतर के बारे में बताए कि यह आपको एकदम फिंगर पहुने चीजिए सारे अनुसूचियां और सविधान भाग हैं कि 25 के 25 आपको पता होना चीजिए एकदम पूरे पता होना चीजिए दोस्तों और आर्टीकल बहुत सारे आपको याद होनी चीजिए तभी तो पॉलिटी या सविधान पढ़ने का फायदा है कि चलिए कुछन पढ़ते हैं यदि भारत संग के एक नए राजज्य का सरदन करना हो तो सविधान की निमलिखित अनुसूचियों में किसी एक अवेश्य संसूजित किया जाना है चाहिए तो बताईए कुन सविटी में समस् lag जाना चाहिए तो पहले बारे में थो पहले न सूरी सुचिकोई स dal कि यंदी ऑन sharks है तो थी में चींच में सब्सक्राइब किन यह तैं किनिवाबारे मैं मतने बताऊंगा मैं लोग स przeci कर तो हम सपत किली के बारे में थी सचे में थीनुसे में तो की पॉंट धया नहीं है फोर्ट न शुचे में दोस्तों जो राज्यस आ यहSo सक भाहगों यह तो यह सह driver in नैश को संदेखते हैं अको कि भारत के स्थानों का वंटन के बारे में लिखा गए थो राइट अंसर दोस्तों इसले नैश को देखते हैं कि भारते से दान के तृति तो बढ़ाया घाल तो चलिए कि आप संक्य मंत्री के लिए पद की सब्सक्रा प्रारूप है तो दोस्तों यह है संक्य मंत्री के बारे मुंसमें लिखा हुआ अ्ष्टम न्याले के मुख्यन इस दूबर दीद लिए जाने वाली सपत हो दूस्तों ये पहले और दूसरे तो है ये दौस्तों भारत के राश्ट पती के लिए पद्गी सपत का पारू तो ये नहीं है कि राष्ट पती के पार में नहीं दिखा हुआ है तो यह देखते हैं संसद्ध के सदसे दोबर ली जाने वाले सब्द का प्रारूप दोसका राइट अंसर वन टू फोर्ट तो सी एस का राइट अंसर कि चलिए नैस्ट कुसन पड़ते हैं लिखाया ना यह पूरे आठ लिखे हुए है तो हमें यह याद होने चाहिए जब हम इनको बार बार देखते हैं इनको याद करने का एक यह तरीका है इसको सुबह के टाइम या साम के टाम जब भी आपको सुटेबल टाइम एक घंटा अपने फैक्ट को याद करने में होता है किसी एकजाम यह कोई केवल निकलागा आपको कुछ जियाद भी करनी होगी तो ध्यान नकाना तो यह हमेरी याद करने कि हैं एकदम आठ नो कि आठ याद होने चीए तो चलिए नाश कोशन पढ़ते हैं अ कि सूची एक को सूची दोसे में मिलाना है अ कि देखिए यह पढ़िए भूम सुद्वा जरूर ने दोस्तों सवा इस तरह के सवाल को मैंने सोल करने तरीका आपको बताए है यह आपको सारे पता हो लेकिन आपको बार आने सूचे तो आपको याद होनी ही चाहिए देखे हम पढ़ते हैं अ कि यहां पढ़ते हैं पहले चतूरते हैं स्टम है अस्टम है नवम है तो आपड़े पहला भूमिशुदार बहुत इंपूटेंड है भूमिशुदार कानून डाले गए थे दोस्तों नाइम सेडूल में तो पहले का अदे का जो डी आ यह वड़े डीया नवम तो इनको यह यह तो राइट अंसर हो गया जो भासा दोस्तों आरटवीनी सुची में बाईस भासा आं तो दोस्तों यहावाद होसा है ठीक है अ अन्युदा अड़िता इस शवां में च्टरों का राज्यसुदा अज्टों का वं तो यह तो दोस्तो में पता ही हुना चाहिए आप कासे निकालते हैं एक तीन लगाए है तो एक हटीन एक अगर आपको एक बीकत पता होता ना तो आप आंसर रहां से निकाल लेते हैं इस वे देखते हैं कि अगे भोती सिंपल सा कोशन है दोस्तों और इसका अनसर दे सकते हैं आप इने पड़ी और इने पड़ी सबसे सभीवानी यहां मैं हम दिमाघ कर दोड़ा वांसव कह तो प्रडूर दलाये तो को में तो यह यह नहीं होगा है को मैं में चलिए दल परवर्तन और भरन यह द्यान रखने की पुइंट है तो यह कौन से नों सुच में दस भी में तो डी का टू लगाई तो डी का टू का है तो यह रहा बस राइट अंसर आपका सी निकल का आगया तो दोस्तों ऐसे ही हमें सवाल लोजिक लिए निकालने होते हैं ज़रूर नहीं आपको सारी चीज यह आप कोमन सेंस लगाएंगे और पढ़ना तो दोस्तों आपको यह पड़े गई उसके बिना तो बात बनेगी नहीं आपके तो चली निकल गया के लाइट अंसर सी हो गया इसका आप यह पढ़ सकते हैं साथ यह निसूचि में यह रहा कि सकते को बारे में आवंटने कैसे कैसे होगा संग सूची राजे सूची संवर्ति सूची यह आठवी निसूची में भास आई हैं नुविय निसूची में कुछ दिनियम का विद्धिय मान्य करने का मतलब यह भूमिशतर सम्मधित जो सूची बनाए गए आप धियाना करना कि इस सूची में जो कारून डाल यह नहीं कि जाएगी तो ऐसा है लेकिन सुप्रिम कोट ने क्या रखाया हमान्य मुच नियाय लेने उस्तम नियाय लेने क्या क्या रखाया अगर फंडेमेंटल राइट्स या सविधान के मूल भावने को लंगन करेगा तो उनकी नियाइक से की जा सकती है तो यह आपको य सुचे मताया गया है भासाई के बारे में 22 भासाओ का मापरूल मर्णन दल परिवर्तन के अधारपन इनरता कुन से नुश्य में यह दोस्तों दस्विय नसुची में तो चलिए संग अगला पड़ता है संवर्ति सूचे तो यह सूचे कुन सी है यह साथ वने सूचे में यह आपको पता होना चाहिए बल्कुल 22 भाग आपके टोटल 25 और यह बारा आपके नहीं सूची है यह तो आपके दोस्तों कंठस्त होनी ही चाहिए और एक से लेकर क्या टाविस आपको आर्टिकल 324 आपको पता होना चींडिए बिल्कुल कमिस्टन के बारे में आर्टिकल 368 पता होना चींडिये जो 22 जो 20 भागय सविधान का, जो सविधान का संसोधन है यह कि अश्य दखेई पर दोस्तों आपको यह तो आपको रूटे वे उने चींगे बिल का पहले कैसे निकलते हैं यहां देख देखते हैं कि दौक यह तो यहां तो है नहीं पहला लृष्ण राज्यंद ho यहां नहीं है राइट आंसर दोस्तों यह बचा तो यह आंसर होगे आपका चलिए यह इन्पोर्टेंट आपका किस पर्धान मंत्री कारेकाल के दुरान भारत के सविधान में नुवे नुसूची को जोड़ा गया था दोस्तों स्टैंपर जभारलाल नहरू हमारे पीम ते प चलिए नैश्ट पढ़ते हैं कि राज्य भूमसुदार धिन्यमों को सविधानिक श्रोक्षा परदान करने तुछ सम्मिलित किया गया तो राज जो भूमसुदार सम्मिलित कानुन देवा नुवे नुसूची का ता यह तो राइट आंसर ही हो गया चलिए नैश्ट पढ़ इसका कहाना का मतल्य है नुवे नुसूची में जो एक्ट डाल दिया गया है कि निया लेस्का समिक्षा निकर सकता है तो यह पड़िए को हिलो के भारत के सविधानिक समदीत है तो दोस्तों नुवे निसूची सम्मदीत है यह आपको पता उना चीए कि चलिए नैश्ट पढ़ते हैं कि संग सूची यह मिलाना है तो यह आपको ज़रूर नहीं आपको यह पता ही हो और एक्जाम में यह पूछे भी नहीं आता है कि इतना डेटा आप याद गरो कि संग सूची में कितनी एंट्रियां लिखी में प्रिविस्टियां राज्य सूची में इतनी प्रिविस्टियां कि पूछ भी सकता है तो यह सवाल दोस्तों छोड़ने के होते हैं हंड्रेड को सन नहीं अटेम्ट करने के होते हैं कुछ को सन अगर छोड़ दोगा तब यह आप क्वालिफाइंग प्रेलिम्स कर जाओगे तो उसका राइट अंसर दोस है तो इससो आर्थ यह जनगता विशा है वो समवर्थी सूची का है वराइट आंसर कसी है चले हैं आगे बढ़ते हैं अर्थी की नियौजन भाड़ते सरविदान के किस सूची में सामलित हैं तो देखे रिपीट को सन नहीं आरती चीज समवर्था सूची में तो राइट आंसर सी ए समवर्ति सूची में तो नेक्स बढ़ते हैं निमलिखित में से कौन सा विससा समवर्ति सूची का है कि दोस्तों संवर्ति सूची का विशह है आप राधिक माम ले यह राइट अंसर है उस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब करें वीडियो को लाइक करें और ऐसी मैं आपको अच्छी और टोपिक पर वीडियो लेका हूंगा जैसे हिस्ट्री हुआ हिस्ट्री की घटना चक्र को मैं लेका हूंगा फिन इन्वोर्मेंट लेका हूंगा मैं और इसके बाद दोस्तों जो भी इनका थियोरी का पॉर्शन है उसको भी मैं भूजल लेका सबसे पहले मैं हिस्ट्री को लेका हूंगा जहां सबस्यादा कोशन पूछ जाते हैं फिर पोलोटी को लेका रहांगा और इन्वोर्मेंट से संब्धी जोग्रफी से संब्धी जो कुछ टोपिक है जैसे नेस्टनल पार्क हुए बायोडिवर्सिटी हुई और बाइस फर अलिफेंट रिजर हुए तो इनको याद करना तुड़ा मुस्किल होता हुए तो इनको कैसे टगल करना है जैसे रिवर्स वी और उनको कैसे याद करना उन पर मैं अलग-अलग से वीडियो लेका आऊंगा तो चैनल को दोस्तों जोइन करें जरूर सब्सक्राइब करें चैनल को वीडियो अच्छी लेके तो लाइक करें पसमाय तो दोस्तों डिसलाइक भी कर सकते हैं आप निमलिखित में से कौन सी मद्ध भारत के स्हिधान की समवर्ति सूची में हैं तो समवर्ति सूची में पढ़ते हैं लोग स्वास्ति उस्वच्टा पढ़ती व्यक्ति कर निखात निदी जैंसंके नियंद्रन और परिवाय नियोजन तो दोस्तों राइट आंसर एँ है जो ल तो सकत्राइब आसर दोस्तों सीए राज्य सभा में सीटो का बठारा अब बताएम इस इसे अनुसी पूला गूंद सेंसे में वह बठिए स्वें सुची में लिखा गया है इसलिए नेक्ट पढ़े देए अजये लिक्ति में तो समर्ति सुची में है तो समवार्ति सुची में दोस्तों सिक्सा आजुकेशन हैं नाकी किरसी पुलीस वरक्षह यह नहीं समर्ति सुची में सिक्साएं चलिए नैस्ट को बढ़ते हैं शिक्स प्राराम में राजे सूंची विशय था उसे सम्वर्थित सूंची में धारने तिर किया गया तो आपको बताना कि से क्या गए दोस्तों यह तब बैली सवा समदान सुदन के मादिम से जोड़ा गया बैली सवा समीधान सुदन अदीने में बहुत इन्पोर्टेंट है दोस्तों यह आपको याद होना चाहिए कि देखते हैं भारती सविधान के किस संसुधन में वनों को राजय सूची से समवर्थी सूची में इस्थाना अंत्रित कर दिया गया तो बैलिस्वा सविधान संसुधना दिने दोस्तों पांच चीजों को समवर्थी सूची में डाल लगाया था पांच चीज कौन कौन से दोस्तों यह लिखा हुआ यहां पर कि कि किर्सी और पुलीस और एजुकेशन यह कुछ इस तरह की दोस्तों चीज एती चलिए नेक्ट पड़ते हैं कि अंदर ता समवर्था समें सूची के बारे में निमलप्य यूग में से कौनसा संमेलियत सही नही है तो यह बताना है इसका राइट आंसर दोस्तों कि जो सेर मार्कीट यह समर्थीज प्रशह नहीं है तो इसका marc樂 ऐठ आंसर भी है और दोस्तों एक बात यहां पर दियान रखने हैं कि इस तरह के कोस्टन अगर नहीं आ रहे हैं आपको एक्जाम में तो छोड़ेने को होदे कुछ इतनी सारी इंफोर्मेसिन दोस्तों याद करना बहुत मुश्चिल हैं क्योंकि संवर्ति सूची में बहुत सारी विशें हैं इसने कि सूचि में बहुत सारी हैं तो सारी आपको याद करना बहुत मुश्किल काम है लेकिन आप जो एक्जाम में बार बार रिपीट हो रहें है विसे के वब तो यह नाश कोशन पढ़ते हैं यहां यह दिखा लेख गए केंद्री सुची राज्य संवर्ति और अवसिस्ट तो अंत्रिक्ष देखुए हैं यह पढ़िया पहले सबसे पहले तो आप बताईए सबसे पहले अंत्रिक्ष अनुसंधार यह कहां पर कहां होना चाहिए अंत्र इत्युटाए जन घंगन नहां पर होना चींग है केंद्री सुची राज्य सुची समध्यी सूची यह अवसिस्ट विशुच्र है है और यजनसंख्या नियंत्रन परिवार नियोजन है और यह पुलिस सर्द्विस वाह जो विशा है दोस्तो वह राज्य सुची का है तो आ देखें दोनों में आपको देखो 50 वारा आप पहुंच गई है बाकी देखो आंसर कैसे निकलता है अब हम यह देखते हैं अंत्रिक्ष अनुसंद्धान यह है देखें राजय सोची का तो विशा है निये आपका तो यह जो है ना समझति सुचिका तो दोस्तों अवसिस्ट विसे तो राइट अंसर दोस्तों का एग जो नेक्ष पड़ते हैं भारते सवितान के निमलिकी दिमें से कौन से प्रावधन शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं आप देखना यहां पर लिखाए कि आप cupy अप तो कॉन से डालते हैं रध्याश्य ससब्सकित ने लिसकित सभी ठाड़ते हैं इक फिसुंद और शी आंड़की कहीं आध़ कि сам łगी प्रभाव डालते प्रभव डालने के बात लिखा गया है पांच विन सुची एच्छटी और साथ प्रभव जरू डालते हैं होंगे तो उसका राइट अंसर सभी है यह सारे हैं तो तीन चार पांच पढ़ते हैं भारत के सभदान की निम्लिकित में से कौन सी एक अनसुची में दल बदल से सम्मधित प्रावधान है तो उसका राइट आंसर दस विन सुची में दोस्तों लिखा गया है तो डी इसका राइट आंसर है तो यह नेक्स कोशन पढ़ते हैं यह कोशन रिपीट है यह वाला भारत राश्च पासन से लिखा अनसुची में दल बदल विरुद्धिक कानुन और रखा गया है तो करवा राइट आंसर दोस्तों दस्विन सुची इस बहुत इन्पोटैंट तो दोस्तों इस बारा की बारा की बढरा आपका राद होनी का फिंगर पहूनी चाहिए तो पड़ते संबंद राष्ट वास से नहीं है अनुषी जुन जाते चैटर को परणासन से नहीं है या पूलावी लोकुन से नहीं है यह तो प्रोधि कानून सात्वीन सूची के अंतरगर्त संग सूची में निम्लिखित में से किसका लेक नहीं है तो यह देखिए किस तरह कोशन पूचा गया है तो बहुत मुस्क्रिल है कि आप सही तक पहुच जाए तो छोड़नी दोस्तों आसान होता है इन को जरूरी निया कि सारे को सब्सक्राइब करने हैं निम्लिखित में से कौन सा विश्या भारति स्रदान की संग सुची सम्मधित नहीं है हमें कम से कम वे कोस्टों में आने चीए जो सब बाकी लोगों को घबरान नहीं कह सकता हम वहां हं जहां बाकी को आ रहे हैं और हम को नहीं आ रहे हैं तो लगत पल कुल यदे मात चले पढ़ना इसão है वारति संग संवची संथी कि ये वाला रक्षा रेलवे ये विदेशिक माम लें तो दोस्तों कर सकते हैं आपको इस तरह आप जरूर लें तो राइट आंसर दोस्तों उसका डी कि चलिए नाश को संदेखते हैं कि भारत राच शप्धान की साथ इन द्यूद्युत और वन ये तो ऑगी के आपके समवर्ट िस है तो ज्यान न नकरां थिक्सा विद्धिवत और वन यह तो OWedya राजजय सुची का तो राइट आंसर है तो हम चुतर देखते हैं कि निम्ले में से कौन राजय सूची में है तो राजय सूची में दोस्तों क्वोन सै तो रेलवे पुलिस अभी देखो रिपीट खोष सन्य तो यह तो आपको पता होने ही यह लिए इसलिए तो पिछले साल के पर बेनिफिट यह होता है हमें एक पैटन पता है और दूसरा यह पता लगता है कि हमें किस सीज पर ज्यादा जोड़ देना है और कौन सीज को हमें छोड़ना है तो यह तो दोस्त हमें बैनिफिट देता ही है चलिए पंचायती राज विसान निमलिखित में से किस सूची में समलित हैं तो पंचायती राज दोस्तों राज राजेए सुची समद्धी था है राइट आंसर भी नेस्ट को पढ़ते हैं बहुत ही सिंपल सा कौप्षन था निमलखित में से कों सविस है भारतिय सविदान की सातवी अनुसुची की सूची तीन समध्य सूची में सामिल है तो यह बताने हैं सब्सक्राइब को देखते हैं विवा विच्षेद और गोद लेना सर्विधान की साथवी सूची में निम्ली खित्म से किसके अंतरग्रत लेगा यह इंपोर्टेंट आपको पूस्टन है आपको एक्जाम में नेक्स टामी पूस्ट आता है तो उसका राइट आंसर सी है सूची तीन और संवर्ति सूची में इनको सामिल क्या गया है विवा वि सूची का समद राज्जी को छोड़ने को होता है कि आपको देखना कितने अंदर डीप में जाके पुछा प्रवश्टी बहुत मुस्किल है इनको छोड़ना ज्यादा साने छोड़ देने से आपका सेलेक्शन होगा एक्जाम में दोस्ता में यह भी पता होना है कौन सामें क सब्सक्राइब कर लगाने का दिकार सविधान के किस अनुचों में लिखित है तो दोस्तों का राइट आंसर सात्वेन सूची में इननों सूची में नहीं है कि चलिए नैक्ष पढ़ते हैं कि भूमिशुदारों के विशह में दोस्तो दया जहते हैं कि अप्रह्त करते हैं यह तो बताना वॵह में लगाने के विशह कंतर गड़ते हैं संग सुची संवड़्वट्य सुची डिम्षिय में थो दोस्तों राज्य सोची में है कि चले ने 10 क tutto देखते हैं भारत के सविदान के किस अनुसूची के दिन जन जातिय भूमी का खनन के लिए निजी पक्षकारों का अंतरण एकरत और सुन्य घुशत क्या जा सकता हैं भारत के सविदान के किस अनुसूची का धिन जन जातिय भूमी का खनन के लिए निजी पक्षकारों को अंतरण एकरत और सुन्य घुशत क्या जा सकता है तो दोस्तों पांच वे नुसूची केता है जन जाते छेज़़ों का प्रावधन इसी में तो राइट आंसर दोस्तों और भी एंनसर व्हार्भी नहीं दोस्तों बार्वी तो नगरपालि का से है और भी भूमिशुदार से लिए तो लिए लिए देखते हैं भारत के सविदान के किस अनुसूची में विभिन राज्य में अनुची चैत्रों के पर्शासन और नियंत्रन के लिए विसे आपको ध्यान अगना ये पांच वी अनुसोची में लिखा गया है ये चलिए नेक्ट पड़ते हैं भारत के सविदान में पांच में जोची और छटे नसूची को बंद निम्लिखत में से किसलिए लिए गए हैं उसलिए उनको स्राफ्षी रखने के पांचमे नौल किया गाया तो सुष्पा राइट आंश्र Beautiful most तो सविदान के नसोचे छहें इन में से किस राज्य में रागू नहीं होती। बिए व व tiGet छार राज्यते हैंative असम टिरपूरा मेगाले मिज confession," मनीपूर", मनीपूर्ध जैने मिजरम है आज मिगालें तरह पढते हैं आपको चार और राज्य पत्व नाज़े असम में घाले तिरुपुरा और मिजवरम चले पढ़ते हैं बहारते सर्दान की छटीया ने सूची निम्लिकीत में से किन राज्यों के जञ जाते छेत्रों के पढ़सासन से समझ देते हैं अभी हमने बताया है असम में घाले तिरु भाड़ते सर्दान की छटे नुसंची के प्रावधान निम्लिक्त मीं से किस राज्य में लाग ऑते हैं दोस्तों आपको चारों के चारों ही याद्कोर्च घालिया तो इसा करम में आपको याद्क Sus ow हो यह सका तो लिए न Nichleson को दिखते हैं है हुआ है सविधन की ग्यारवी नुसूची निम्लिकित मेंसे किसे समझीते हैं है किक ग्यार्वी नुसूची समझीते हैं दोस्तों पंचायत से और बारवी नंगरपाली का से ग्यारवी को जोड़ा गया था गयार्वी अनुसोची में 1917 आपको यह वीषे भी याद होने चीए काई ऐसे बारत के सविदान के गयार नुसोची में 1219 को 29 विसे हैं पुर्फ तो हमने आज साथ वा चैप्टर कम्प्रीट के यहां प्रेट हैं तोस्तों हमारा टारगेट है मैं बैलिस चेपटर हैं और बैल इस वीडियो में को कम्प्रीट करने का हमारा टारगेट है ओर हैं अब को वीडियो दोस्तों अच्छी लिए तो प्लेज चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें दोस्तों के साथ और नच्ट वीडियो इतुंक डाला तो हमने से पहले जो वीडियों हम ने पड़िया है पहला चैप्टर को फॉर फ्만 está सिक्ट और सात्वा आजमने पढ़ा दोस्तों अनुसूची तो दोस्तों बारा नसूची हमको याद ने चाहिए एक दम फिंगर पर ने चाहिए तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों उद्देशिका को पढ़ने जाएंगे दोस्तों चलिए तब तक धन्यवाद